हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करते हैं आप सभी लोग जो है अच्छे होंगे। तो मैं देवव्रत राय पश्चिम बंगाल से। दोस्तों आज का वीडियो जो है exness ब्रोकर के बारे में है। किस तरीके से हम लोग रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, किस तरीके से केवाईसी अपलोड कर सकते हैं, कैसे कैसे जो है विड्रॉल का प्रोसेस है, किस तरीके से हम लोग जो है डिपॉजिट कर सकते हैं, तो सारा का सारा कुछ जानने के लिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। और दोस्तों वेरी रिसेंटली हम लोग जो है फॉरेक्स के ऊपर हम लोग जो है अपना रोबो ट्रेडिंग स्टार्ट किया है। तो रेगुलर बेस के ऊपर कितना डेली, वीकली, मंथली कितना क्या प्रॉफिट हो रहा है, सारा का सारा कुछ हम लोग टेलीग्राम पे अपडेट देते हैं। तो सारा का सारा कुछ देखने के लिए हमारा टेलीग्राम चैनल ज़रूर ज्वाइन कीजिए। ये वीडियो के नीचे लिंक है, उस लिंक में अगर आप क्लिक करेंगे तो इस तरीके का इंटरफेस जो है आपको देखने के लिए मिलेगा। मैं बेसिकली लैपटॉप से नहीं बना रहा हूँ, मोबाइल से बना रहा हूँ। तो काफ़ी सारा मेरा यूज़र जो है मोबाइल ही यूज़ करते हैं। तो जब भी आप इसको ओपन करेंगे, क्लिक करेंगे तो इस तरीके का जो है डैशबोर्ड यहाँ पे ओपन होगा आपका। तो आप यहाँ पे देख सकते हो ओपन अकाउंट बोल के यहाँ पे एक ऑप्शन है। तो ओपन अकाउंट में जब आप क्लिक करेंगे तो दूसरा एक पेज ओपन होगा और यहाँ पे जो है इस तरीके का रजिस्ट्रेशन फॉर्म जो है दोस्तों ओपन होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और आपका जो भी कंट्री है तो वो कंट्री जो है आपका सिलेक्ट करना होगा। मैं बेसिकली एक दोस्त का रजिस्ट्रेशन कर रहा हूँ, तो आप भी अपना डिटेल्स भर के जो है रजिस्ट्रेशन फिलअप कर सकते हो। तो पहले दे दिया इंडिया, क्योंकि मैं इंडिया से हूँ। सेकेंड थिंग जो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे आपका ईमेल एड्रेस दोस्तों देना पड़ेगा। दोस्तों मेल सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पे दो ऑप्शन दिखाएगा, एक है डेमो, एक है रियल। डेमो उन लोगों के लिए है जो लोग डेमो में ट्राई करते हैं, ट्रायल करते हैं, एक्सपीरियंस को बिल्डअप करते हैं धीरे धीरे। और रियल में जो लोग रियल में करना चाहते हैं, रियल मनी डिपॉजिट करना चाहते हैं, उन लोगों के रियल है। तो हम लोग जो है रियल अकाउंट जो कि सेकंड ऑप्शन है, इसमें हम लोग क्लिक करेंगे और एक पेज ओपन होगा यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हो काफ़ी सारा डिपॉजिट का जो है यहाँ पे किस किस मतलब बहुत सारा ऑप्शन है यहाँ पे डिपॉजिट एंड विड्रॉल्स का। तो सबसे पहले जो आप ऊपर में देख सकते हो बिकम ए रियल ट्रेडर, क्योंकि यहाँ पे अगर आप डॉक्यूमेंटेशन सबमिट नहीं करेंगे तो यहाँ पे आप आगे नहीं बढ़ सकते हो। तो बिकम ए रियल ट्रेडर यहाँ पे येलो ऑप्शन में आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद यहाँ पे आपका आ गया देखिए वेरीफाइड ईमेल। सबसे पहले हम लोगों को जो ईमेल एड्रेस हमने सबमिट किया है इसको जो है वेरीफाइड करना पड़ेगा। तो सेंड मी ए कोड, जहाँ पे हम लोग यहाँ पे क्लिक किए तो हमारे मेल पे जो है एक कोड जाएगा जिसको हम लोग यहाँ पे कॉपी एंड पेस्ट करेंगे। तो अभी हम लोग इसको कंटिन्यू करते हैं। जीमेल वेरीफाइड होने के बाद दोस्तों अपना जो है यहाँ पे मोबाइल नंबर भी वेरीफाइड करना होता है। तो यहाँ पे अपना जो है मोबाइल नंबर आप टाइप कीजिए। उसके बाद नीचे आप देख सकते हो एसएमएस से क्या आप रिसीव करना चाहते हो कोड या कॉल पे। तो हमने जो है यहाँ पे एसएमएस में क्लिक किया और सेंड मी ए कोड यहाँ पे ऑप्शन पे क्लिक किया। तो हमारे मोबाइल में जो है एक ओटीपी आ गया अगेन, उसको हम लोग को जो है कॉपी करना है और यहाँ पे जाके पेस्ट करना है। अभी करना है कंटिन्यू।
ओके, यहाँ पे आ गया आपका जो है पर्सनल इन्फॉर्मेशन, जैसे नेम, फर्स्ट नेम, आपका फर्स्ट नेम क्या है, आपका सर नेम क्या है, मेल या फीमेल है, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ, उसके बाद एड्रेस। मैं फटाफट इसको कंप्लीट कर लेता हूँ। मैंने अपना पूरा डिटेल्स जो है यहाँ पर डाल दिया और यहाँ पे करूँगा कंटिन्यू। ऑल सेट, सारा का सारा कुछ जो है सेट हो चुका है। बट अगर आप इस प्रोसेस को यहीं से स्किप कर देते हो तो आप यहाँ पे 2000 USDT तक ही जो है ट्रेडिंग कर पाएंगे, उससे ज़्यादा नहीं। और भी काफ़ी सारा प्रॉब्लम आपको हो सकता है कि जैसे कि आप काफ़ी सारा जैसे क्रिप्टो करेंसी का विड्रॉल आपका ना हो, तो इस वजह से जब भी आप इस प्रोसेस को कम मतलब कीजिएगा तो पूरा कंप्लीट कीजिएगा। जैसे नीचे है कंप्लीट वेरिफिकेशन का ऑप्शन, तो हम लोग करेंगे कंप्लीट वेरिफिकेशन का, जो कि नीचे का ऑप्शन है। तो यहाँ पे जो है आपको कुछ सवाल आपका पूछेगा, जैसे प्रोफाइल में आप देख सकते हो, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो प्रोफेशन या इंडस्ट्री आपसे मांगेगा, तो कुछ भी यहाँ पे आप दे सकते हो। जैसे कि मैंने यहाँ पे दे दिया एडुकेशन, ओके। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट स्टेटस, आपका क्या सैलरी होल्डर हो, स्टूडेंट हो, जो भी कुछ हो आप यहाँ पे आपको देना पड़ेगा। जैसे मैं यहाँ पे दे रहा हूँ सेल्फ एम्प्लॉयड, ठीक है। उसके बाद आपको एक सवाल पूछेगा कि आप कितना साल का आपका एक्सपीरियंस है, do you have any trading experience, अगर आपको है तो दे दीजिएगा, नहीं है तो नहीं दीजिएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे, क्योंकि मेरा दोस्त का अकाउंट बना रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं 1 ईयर का ट्रेडिंग एक्सपीरियंस यहाँ पे शो कर रहा हूँ। उसके नीचे एक ऑप्शन है, देख सकते हो, reason for opening the account, यहाँ पे आप किस लिए अकाउंट बन कर रहे हो, जो भी हो मैं यहाँ पे इन्वेस्टमेंट के लिए ही कर रहा हूँ। एनुअल इनकम कुछ भी अपने हिसाब से आप दे सकते हो, जैसे कि मैंने सबसे नीचे वाला ऑप्शन ही सिलेक्ट किया है, ठीक है। टोटल वेल्थ कितना आपका क्या है वो भी मैं अपने नीचे वाला ऑप्शन को ही सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद source of income and wealth, तो यहाँ पे मैं सेविंग्स ही दे देता हूँ, ठीक है। और उसके बाद मैं कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। <clears throat> तो इस ऑप्शन पे आके आपका यहाँ पे नाम दिखाएगा, चेक योर नेम, आपका नेम क्या सही है, तो यहाँ पे सब कुछ सही है। तो यहाँ पे अपलोड डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन है, यहाँ पे आप अपलोड डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक कीजिएगा। आपके पास अगर आधार कार्ड है, आधार कार्ड से हो जाएगा, ड्राइविंग लाइसेंस से तो हो जाएगा, पासपोर्ट से हो जाएगा, वोटर आईडी कार्ड से हो जाएगा, और इवन तक पैन कार्ड से भी हो जाता है, ठीक है। तो हम लोग जो है यहाँ पे आधार कार्ड से करेंगे, तो आधार कार्ड को हमने सिलेक्ट किया। यहाँ पे आपका फ्रंट का मांगेगा और बैक का मांगेगा। फ्रंट में जहाँ पे आपका इमेज रहता है आधार कार्ड में, और बैक मतलब जहाँ पे आपका एड्रेस रहता है वहाँ पे। सबमिट में क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि your documents are under review. तो यहाँ पे मैक्सिमम यहाँ पे देखिए 24 आवर्स लग सकता है, ठीक है। अदरवाइज़ यहाँ पे 2 से 7 मिनट के अंदर अंदर ही हो जाता है। जितना मैंने देखा है ज़्यादातर लोगों के अंदर 1 से 2 घंटे के अंदर तो मैक्सिमम तो हो जाता है। बट यहाँ पे आप डिपॉजिट, यहाँ पे देखिए डिपॉजिट का ऑप्शन है, तो यहाँ पे मेरे हिसाब से डिपॉजिट आप तब तक मत कीजिएगा जब तक आपका अकाउंट ना वेरीफाइड हो। जब वेरीफाइड हो जाएगा, यहाँ पे अब लिखा भी आ रहा है देखिए टू थाउजेंड डॉलर का आप डिपॉजिट विड्रॉल वगैरह कर सकते हो।
बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा जब आपका वेरिफिकेशन पूरा कंप्लीट हो जाए, जब आपका मेल आए, तब आप जो है इसमें डिपॉजिट वगैरह करेंगे। तो अभी हम लोग जो है नेक्स्ट स्टेप, जो हमारा नेक्स्ट स्टेप रहेगा वहाँ पे हम लोग देखेंगे कैसे हम लोग जो है एम टी फोर के अंदर अपना अकाउंट बनाएंगे, ठीक है। तो लेफ्ट साइड पे ऑप्शन है, यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे और यहाँ पे माई अकाउंट में आप यहाँ पे देखिए बहुत सारा ऑप्शन है, deposit, withdrawal, transaction history, analytics, social trading, ठीक है, परफॉर्मेंस सेटिंग्स, लाइव चैट वगैरह सब कुछ है, ठीक है। कोई भी प्रॉब्लम है तो आप लाइव चैट पे जाके बात भी कर सकते हो, ओके। तो यहाँ पे माई अकाउंट्स पे हम लोग जाएंगे। तो जब भी आप कोई अकाउंट क्रिएट करेंगे तो ऑटोमेटिकली बाय डिफ़ॉल्ट आपका एक अकाउंट यहाँ पे आप देख सकते हो six double one seven five three two three बोल के एक अकाउंट ऑलरेडी एम टी फाइव के अंदर बन चुका है। लेकिन हमें जो है एम टी फाइव में नहीं अकाउंट बनाना है। अगर आपको बनाना है तो आप बना सकते हो, लेकिन हमें जो है रोबो ट्रेडिंग के लिए स्पेशली एम टी फोर अकाउंट ही चाहिए होता है। तो यहाँ पे हम देखिए दो ऑप्शन है ऊपर में, रियल एक डेमो। तो हम लोग तो है रियल अकाउंट ही बनाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हो प्लस का एक ऑप्शन है मिडिल में और ओपन ए न्यू अकाउंट बोल के एक ऑप्शन है। तो यहाँ पे प्लस के ऑप्शन में क्लिक करेंगे और यहाँ पे बहुत सारा आपको अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे स्टैंडर्ड हो गया, ठीक है। तो और आप डेमो भी कर सकते हो या रियल भी कर सकते हो। और स्टैंडर्ड जैसे मैक्सिमम लोग अगर छोटा मोटा आपका अकाउंट है दो चार पाँच सौ डॉलर का या ज़्यादा भी है तो आप स्टैंडर्ड को सिलेक्ट कर सकते हो। या उसके बाद सेंट्स में, सेंट्स मतलब क्या होता है आपको पता है कि जो जैसे हम लोग का रुपीज़ में, रुपीज़ में होता है, रुपीज़ के नीचे क्या होता है पैसा हो जाता है, तो डॉलर का नीचे जो है वो सेंट्स कहलाता है। तो सेंट्स का भी आप बना सकते हो, लेकिन हमारे केस में कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे स्प्रेड देख सकते हो जीरो पॉइंट जीरो थ्री है, नो कमीशन है, जो कि ठीक है। रॉ स्प्रेड यहाँ पे भी आप बना सकते हो, लेकिन मैं आपको प्रेफर करूंगा ज़ीरो वाला, ठीक है। यहाँ पे जीरो स्प्रेड है। स्प्रेड बेसिकली क्या बाइंग और सेलिंग का गैप होता है। तो प्रो में आप क्या देख सकते हो, प्रो में भी आप अकाउंट बना सकते हो। यहाँ पे स्प्रेड है zero point one, no commission, minimum deposit five hundred, ठीक है। तो आप अपने अकॉर्डिंग बना लीजिएगा, बाकी हम तो जीरो ही सजेस्ट करते हैं क्योंकि ये मैं भी यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे ओपन ए रियल अकाउंट बोल के एक ऑप्शन है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे डेमो या रियल फिर से मांग रहा है आपको, तो अगर आप डेमो बनाना चाहते हो तो डेमो, अगर रियल बनाना चाहते हो तो रियल में आपको क्लिक करना होगा, जो कि येलो कलर में आ रहा है। और नीचे आप देख सकते हो ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म क्या है, आप एम टी फाइव में बनाना चाहते हो या एम टी फोर में, तो हम बेसिकली एम टी फोर में बनाना चाहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैक्सिमम लीवरेज है, ठीक है। यहाँ पे मैक्सिमम लीवरेज हम आपके हिसाब से आप रख सकते हो, लेकिन हमारे हिसाब से अगर आप हमारे साथ काम कर रहे हो या करने वाले हो या सोच रहे हो, ठीक है, तो one is to five hundred को हम लोग जो है सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे आप कुछ भी नाम रख सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे आप पासवर्ड सिलेक्ट करो, तो जो कि मैंने आपको पहले ही बताया, पासवर्ड में क्या होगा, capital and capital letter, small letter and कोई भी एक दो डिजिट, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस कुछ भी। तो मैं यहाँ पे फटाफट जो है पासवर्ड सिलेक्ट कर देता हूँ। दोस्तों अकाउंट बनाना बहुत ही ईजी है, बहुत ही सिंपल है। यहाँ पे हमारा ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट काम जो है डन हो चुका है। तो यहाँ पे क्रिएट ए अकाउंट बोल के एक यहाँ पे क्लिक करेंगे तो हमारा अकाउंट जो है ओपन दोस्तों यहाँ पे देखिए हो गया है। ये हमारा देखिए अभी जो है सक्सेसफुली हमारा अकाउंट यहाँ पे ऐड हो चुका है। नीचे वाला जो देख रहे हो वो बाय डिफ़ॉल्ट था एम टी फाइव में, लेकिन ऊपर वाला जो आप देख सकते हो यहाँ पे एम टी फोर का ऑप्शन है, जो भी हमने यहाँ पे क्लिक यहाँ पे अकाउंट में अभी नया बनाया। अभी यहाँ पे देख सकते हो ऊपर में ओपन ए न्यू अकाउंट। दोस्तों यहाँ पे मल्टीपल अकाउंट्स आप ओपन कर सकते हो, आपके अकॉर्डिंग, आपके अगर ज़रूरत है आप मल्टीपल अकाउंट भी ओपन कर सकते हो। तो यहाँ पे एक सेटिंग्स का ऑप्शन है जहाँ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये चीज़, तो ये भी चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद जो है डिपॉजिट एंड विड्रॉल की बात करते हैं। तो यहाँ पे जैसे आप अकाउंट नंबर देख रहे हो five one zero five six nine three six, इस राइट साइड के ऑप्शन पे देखो सेटिंग्स का ऑप्शन है, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो काफ़ी सारा कुछ जो है आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा। जैसे कि जब आप डिपॉजिट करेंगे तो यहाँ से आप देखिए, यहाँ पे देखिए डिपॉजिट का ऑप्शन है, यहाँ पे आप डिपॉजिट में क्लिक करेंगे तो आप जाके डिपॉजिट कर सकते हो। मैं आपको दिखाऊंगा वही विड्रॉल एंड ट्रेड। तो यहाँ पे सेटिंग्स में पहले जाते हैं तो यहाँ पे ट्रांसफ़र फंड, मतलब यहाँ पे आपका मल्टीपल अकाउंट रह सकता है, तो आप अपने अकाउंट से ही दूसरे अकाउंट को भी जो है पेमेंट कर सकते हो। अदरवाइज़ कोई अगर दोस्त आपका एक्सनेस का है तो आप इस एक्सनेस के अकाउंट से दूसरे एक्सनेस बंदे को भी जो है फंड ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो यहाँ पे लेवरेज चेंज आप कर सकते हो, रीनेम कर सकते हो। जैसे मैंने अभी अपना दोस्त का नाम डाला या आप अपने नाम डाले हैं तो उसको आप चेंज भी कर सकते हो। अकाउंट इन्फॉर्मेशन में अगर आप क्लिक करेंगे तो आपका अकाउंट इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आएगा। जैसे यहाँ पे सर्वर नेम दिखा रहा है एक्सनेस रियल अठारह, एम टी फोर का I D, nick name दिखा रहा है, यहाँ पे टाइप दिखा रहा है ज़ीरो, लीवरेज कितना है यहाँ पे इतना है, बस यहाँ पे सारा का सारा कुछ आपको यहाँ पे इस तरीके से दिखा रहा है। यहाँ पे और कुछ और क्या है दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हो सेट रीड ओनली एसेस, ये ऑप्शन क्या है दोस्तों, अगर आप चाहो तो यहाँ पे आप काफ़ी सारे लोगों को जो है अपना पासवर्ड शेयर कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे दो चीज़ होता है फॉरेक्स में, बेसिकली दो पासवर्ड रहता है। एक जो आप ट्रेडिंग करेंगे, जैसे आप ये ऑप्शन देख सकते हो चेंज ट्रेडिंग पासवर्ड, अगर आपने ये पासवर्ड दे दिया किसी को तो वो बंदा जो है आपके अकाउंट में ट्रेड लगा सकता है। अदरवाइज अगर आपका अकाउंट का परफॉर्मेंस आप लोगों को शेयर करना चाहते हो, वो सिर्फ और सिर्फ आपके अकाउंट में कितना क्या ग्रो हो रहा है या कितना क्या लॉस है वो सारा का सारा कुछ देख सकता है। उसके लिए आपको क्या है ना, सेट रीड ओनली एसेस, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे एक पासवर्ड बनाएंगे और वो M T four I D password and server name अपने दोस्त को देंगे, तो वो दोस्त जो है एम टी फोर के अंदर जाके आपका डिटेल्स भर के सिर्फ और सिर्फ आपका ट्रेड ही देख सकता है, अदरवाइज ट्रेड नहीं लगा सकता है। और यहाँ पे जो लास्ट का ऑप्शन आप देख सकते हो चेंज ट्रेडिंग पासवर्ड, ये पासवर्ड दोस्तों बेसिकली आपके पास रखना है। अदरवाइज अगर आप जैसे हमारे साथ काफ़ी लोग हैं तो वो लोग अपना ये पासवर्ड शेयर करते हैं, क्योंकि ये पासवर्ड को छोड़ के हम लोग किसी भी अकाउंट में ट्रेडिंग लगा ही नहीं सकते। तो जनरली तो बस इतना ही है दोस्तों, और ज़्यादा कुछ है नहीं। बस डिपॉजिट का एंड विड्रॉल का ऑप्शन फटाफट मैं आपको दिखा देता हूँ। डिपॉजिट में हम जाएंगे तो जो भी अकाउंट आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो उसके बाद बाजू में डिपॉजिट का ऑप्शन है, तो इंडियन लोकल बैंक ट्रांसफ़र है, बहुत सारा देखिए यूपीआई का भी है। तो कभी मैंने यूपीआई वगैरह से तो किया नहीं है, मैंने बिटकॉइन से भी किया नहीं है, मैंने परफेक्ट मनी से भी किया नहीं है, मैं स्क्रील में भी किया नहीं है। मैं हमेशा करता हूँ E R C twenty U S D T से withdrawal and E R C twenty U S D T से डिपॉजिट। तो दोस्तों यहाँ पे जब आप <clears throat> डिपॉजिट में क्लिक करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे देखिए E R C twenty U S D T का चेन में आपको यहाँ पे डिपॉजिट करना होता है। Basically E R C twenty U S D T में अगर आप डिपॉजिट करते हो तो आप बाइनेंस से भी कर सकते हो, एक दो डॉलर का चार्ज लगता है। लेकिन अच्छी बात यह है कि आप जब भी एक्सनेस से अगर आप यू एस डी टी विड्रॉल करते हो, चाहे एक बार करो चाहे दस बार करो, आपको कोई विड्रॉल फीस नहीं देना पड़ता है, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, कंटिन्यू करेंगे और उसके बाद जो एड्रेस आपको यहाँ पे शो होगा, इस एड्रेस में जो है आपको याद करके याद रखिएगा, ठीक है, U S D T E R C twenty, not T R C twenty, U S D T E R C twenty आपको डिपॉजिट करना है। अगर आप दूसरा कुछ भी फंड ऐड कर देंगे तो आपका फंड गया मान के चलो, ठीक है। तो इस एड्रेस में आप फंड डिपॉजिट करेंगे तुरंत, मेरा जितना एक्सपीरियंस है यहाँ पे तुरंत का तुरंत जो है आपको विड्रॉल्स यहाँ पे डिपॉजिट भी हो जाता है। और विड्रॉल्स मैंने जितना देखा है सर, मैक्सिमम आधा घंटे के अंदर अंदर जो है, वो भी मैं मैक्सिमम कह रहा हूँ, आधा घंटे के अंदर अंदर हो जाता है। लेकिन कंपनी एक से तीन दिन का टाइम लेता है। बट जो भी हो, बस इतना ही है दोस्तों, और ज़्यादा कुछ है नहीं। वीडियो के नीचे मेरा रेफरल लिंक रहेगा, जाके आप उसमें ज्वाइन कर सकते हो यहाँ पे। और आ, मेरा टेलीग्राम का चैनल का लिंक भी है, तो कितना क्या रेगुलर प्रॉफिट हो रहा है, इनकम हो रहा है, सारा का सारा कुछ जानने के लिए, देखने के लिए आप जो है मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो। और वीडियो को कैसे लगा बताइएगा। मैंने कोशिश किया बहुत ही शॉर्ट में वीडियो रखूँ, लेकिन फिर भी जो है थोड़ा सा लंबा वीडियो आई थिंक हो चुका है। वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो प्लीज़ लाइक कीजिए, सब्सक्राइब नहीं किया है मेरे चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।